हिमाचे प्रदेश में दिसंबर महीने में मौसम गर्मी वाले तेवर दिखा रहा है राजधानी शिमला में शरद मौसम गर्मी का एहसास दिला रहा है सर्दियों के मौसम में चल चलाती धूप पड़ रही है प्रदेश के अधिक तरक्षित्रों में तापमान समाने से 3-5 डिगरी सेल्सिस तक अधिक चल रहे हैं पिछले 24 घंटों के दुरान शिमला का तापमान समाने से लगभग 6 डिगरी अधिक उच्छाल के साथ 20 डिगरी पहुंच किया जो 2017 के बाद सरवधिक है मौसम विभा की माने तो 2016 में अधिक तापमान 22.3 डिगरी सेल्सिस तक गया था जबकि 2017 में 21.3 डिगरी सेल्सिस रहा था हलांकि नियुनतम तापमान समाने चल रहे हैं हिमाच प्रदेश के कई भागों में इस सर्दी के मौसम में अधिक तापमान समाने से ज़्यादा दर्ज किया जा रहा है मौसम विभाग ने आगामी 21 दिसंबर तक मौसम साफ रहने की संभावना व्यक्त की है तो नियुनतम ताम है अभी लहस्पिती में रिकॉर्ड किया था प्रदेश में मैंनली ड्राइग के संभावना है और अगर वार्निंग की बात करें तो जो हमारे डिस्टिक बिलासपूर है और ये मंडी है संदन अगर यहां आइस्वेट कॉकिट्स में सुबा के समय अगामी तीन दिनों के लिए यहां पर मौडरे टो डेंस फॉर्ग होने की संभावना है जो हमारे डिस्टिक है हमिर्पर हुना है कांग्रा मंडी यहां पर हमने कोड़ बेर का अलर्ट जारे गिया अगामी तीन दिनों के लिए कितने साथ का अगार देखिये जो रिकॉर्ड की बात करें तो जो मर्शिमला स्टेशन है यहां पे वर्ष तोजाग सतरा के बाद बीस डिगरी से रिकॉर्ड किया गया है जो अभी तक जो एक्स्ट्रीम है वज़ा सोला का रिकॉर्ड है वाइस कॉंट टीम उसका दॉसका अभी इस वर्ष ये डिसमबर में बीस डिगरी से रिकॉर्ड किया गया है क्या लग रहा है आने वाले दिनों में भी तर देखिये इतना जादा चेंज नहीं होगा मला जो नॉमल टैंबर उसमें एक से दो डिगरी प्लस मैंस हो सकता है इतना जाद राइस होने कि सम्भाब अभी और बात करेंगे कि अभी पूरा दिसमबरी लगब अब राइनी पर रहा है क्या लग रहा है आने वाले दिनों में कोई है लाट या किस तरह देखिया अभी जैसे 21 तारिक तक तो पूरे प्रदेश में ही ड्राइ कंडिशन रहने की सम्भाबना है और इसके चलते सम्भाबना नहीं अभी अगामी 21 तारिक तक